अगर आप भी अक्सर बदन हाथ में दर्द, ठकान, कमजोरी मैसूस करते हैं, तो ये परिसानी आपके पेट से जुड़ी है परिसानियों की बजा आतों में जमा गंदेगी और टॉक्सीन है इस गंदेगी और टॉक्सीन की बजा से आप जो भी फूर्स खाते हैं, उससे आपके बॉड़ी को सही से पोसन नहीं मिल पाता तो कैसे पेट से गंदेगी को साप करे, आतों को साप करे, तो आज हम लोग चार ऐसे तरीकों के बारे में जानेंगे, जिससे आप भी शरीप एक दिन में अपने पेट का सफाया कर सकते हैं सबसे पहला तरीका पेठा का जूस पिए, आधा पेठा लीजिए और उसे काट लीजिए, याद रखे कि पेठा ऐसा ले जिसमें गूदा ज़्यादा हो उसे अच्छे से वास कर ले, छील ले और उसके टुकडे कर ले, आप इसे मिकसार में डाल कर चलाए, इसे ग्राइंड करने के बाद कपड़े से चान ले आप इसका सेबन सुबा खाली पेठ करे, पेठ की सभाई अच्छे से होगी, आप चाहे तो इसमें आधा ग्लास नारियल का पानी भी मिला सकते हैं याद रखे कि इस जूस का सेबन करने के एक से दो घंटे तक कुछ ना खाए, ये जूस बॉडी को डिटॉक्स करेगा और एक दिन में ही आतों में जमी सारे गंदेगी को बाहर निकाल देगा दूसरा तरीका है निम्बू पानी, निम्बू पानी से भी पेट का सफाया कर सकते हैं पेट में जमा गंदेगी को बाहर निकालने के लिए गुनगुने गरम पानी में निम्बू डाल कर पिए गुनगुने पानी में निम्बू का सेबन करने से आतों में सड़रहा मल लूज हो जाता है और आतों में जमा गंदेगी बाहर निकलने लगेगी निम्बू पानी स्टूल को लूज करता है और बोडी को डिटॉक्स करता है तीसरा तरीका खीरे का जूस पिए अगर आपको सुबा सुबा ब्लोटिंग की सिकायत होती है पेट में दर्द या फूला हुआ मैसूस होता है तो आप अपने पेट की सफाई करने के लिए पेट की समस्ताओं को दूर करने के लिए खीरा का जूस का सेबन कर सकते हैं दो खीरा ले, एक काप पानी ले, आधा काप धनिया का पत्ता ले और आधा काप अद्रग ले इन सभी चीजों को अच्छे से साप कर ले, छील ले और इनके टुकडे टुकडे करके मिकसार में चलाए और सुबा खाली पेट इसका सेबन करे चौथा तरीका है सेब का सिरका मिलाए दोनों चीजों को अच्छे से मिकस कर ले और उनका सेबन खाने से 20 मिनिट पहले करे ये ड्रिंक पेट को भरा हुआ मैसूस कराता है और बजन को भी कंट्रोल कराता है दोस्तों इन सब ड्रिंक का अगर आप सेबन करते हो तो आपका पेट साफ होने के साथ साथ आपका इमिनिटी बुष्ट होता है आपका बजन नियंतन में रहता है और आपको कई गंभीर विमाई होने से भी आप बस सकते हैं उमीध है दोस्तों वीडियो आपको इन्फरमेटिव लगा ऐसे वीडियो और भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले आज के लिए ही तक धन्नवाद